नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप bina password ke hotspot kaise connect कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको नहीं पता है तो वीडियो को ध्यान से देखना, मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। बहुत सारे लोगों को पता होगा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनको नहीं पता है, तो वो इस वीडियो को पूरा देखें। मैं आसानी से बताऊंगा कि आप bina password ke किसी के मोबाइल फ़ोन से कैसे hotspot connect करके उसके फ़ोन का इंटरनेट आप अपने मोबाइल फ़ोन में चला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, होता क्या है कि मान लीजिए कभी आपके मोबाइल फ़ोन का डाटा मतलब कि इंटरनेट पैक ख़त्म हो जाता है, लेकिन आपको ज़रूरत पड़ती है जो है इंटरनेट की, को, कोई ज़रूरी काम है, आप जो है आपको इंटरनेट चाहिए ही चाहिए, तो उस समय आप क्या करते हैं, अपने रिलेटिव में या अपने घर में यार दोस्त मित्र किसी का फ़ोन लेकर उसके मोबाइल फ़ोन का hotspot इनेबल करके जो है आप अपने मोबाइल फ़ोन में connect करके उसका नेट जो है आप अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको जो है उसके hotspot का password पता होना चाहिए, क्योंकि bina password ke आप जो है उसके फ़ोन का इंटरनेट आप अपने फ़ोन में यूज नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आज मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जो कि सामने वाले के फ़ोन में आपको करना पड़ेगा, तो उसको कर देने से आपको जो है password नहीं डालना पड़ेगा। मतलब कि bina password ke आप उसके मोबाइल फ़ोन का hotspot connect करके उसके मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप अपने मोबाइल फ़ोन में यूज कर सकते हैं। तो आपको कौन सी सेटिंग जो है सामने वाले के फ़ोन में, मतलब कि जिसके फ़ोन का इंटरनेट आपको यूज करना है, कौन सी सेटिंग आपको उसके फ़ोन में करना है और कौन सी सेटिंग आपको अपने मोबाइल फ़ोन में करना है कि जिसको करने से आपको password ना डालना पड़े। ध्यान से देखना, मैं दोनों मोबाइल फ़ोन में कौन सी सेटिंग करना है मैं बताने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जिसके फ़ोन का इंटरनेट आप यूज करना चाहते हैं उसके फ़ोन में आपको कौन सी सेटिंग करना है, ठीक है। तो मैं जो है अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर आ जाता हूं। तो सबसे पहले तो आपको जो है उसके मोबाइल फ़ोन में जाना है, कौन सी सेटिंग को इनेबल करना है आपको, जिसके फ़ोन का इंटरनेट लेना है उसके फ़ोन में आपको जाना है और जो है ऊपर की तरफ से नोटिफिकेशन बार ओपन कर लेना है। अगर ऊपर की तरफ से नहीं आता है तो कुछ फ़ोन में नीचे की तरफ से आता है। कुल मिलाकर आपको नोटिफिकेशन बार उसके मोबाइल फ़ोन का जो है ओपन करना है जिसका आप इंटरनेट यूज करना चाहते हैं। तो उसका जो है नोटिफिकेशन बार जब ओपन कर लेंगे तो आपको जो है सबसे पहले तो आपको जो है उसके मोबाइल फ़ोन का डाटा मतलब कि इंटरनेट इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको hotspot का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके का। तो hotspot पर आपको थोड़ी देर इस तरह से दबाए रखना है, मतलब कि प्रेस करना है। जब आप थोड़ी देर दबाए रखेंगे तो कुछ इस तरह का पेज खुल के आपके सामने आ जाएगा। अब आपको ध्यान से देखना है कि यहाँ पे कौन सी सेटिंग कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको जो है अपने फ़ोन का hotspot इनेबल करना है। इनेबल करने के लिए हो सकता है कि आपको यहाँ पे ऊपर ऑप्शन मिल जाए तो वहाँ से इनेबल करने, अगर आपको ऊपर यहाँ पे नहीं मिलता है तो वाईफाई जो है hotspot इस तरह से कोई ऑप्शन मिले तो उस पर आपको क्लिक करके अंदर चले जाना है। जब अंदर जाएंगे तो जिनको ऊपर मिलेगा उनको वहीं से इनेबल कर लेना है, लेकिन जिनके फ़ोन में ऊपर नहीं मिलता है उनको अंदर जाना है सेटिंग के। सेटिंग के अंदर आने के बाद जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले आपको उसके फ़ोन का hotspot ऑन कर देना है, तो मैं ऑन कर देता हूँ।
ऑन करने के बाद दोस्तों अगर कुछ डाटा लिमिट इस तरह से मांगता है, one time mobile data usage limit, तो आपको जो है जितना मोबाइल फ़ोन मतलब उसके फ़ोन का इंटरनेट जितना यूज करना है यहाँ पे आपको जो है सेलेक्ट कर देना है। पचास एम बी लेना है तो पचास पे, सौ एम बी लेना है दो सौ एम बी, पाँच सौ एम बी, या जो है जितना एम बी लेना है आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। अगर अनलिमिटेड एम बी लेना है, मतलब कि अनलिमिटेड उसका इंटरनेट आप यूज करना चाहते हैं, तो आपको अनलिमिटेड पर जो है क्लिक करके यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। तो अनलिमिटेड अनलिमिटेड पर मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद अनलिमिटेड पर जो है सेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको यहाँ पे आना है नीचे सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पे लिखा है W P A to personal, तो इसी पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस आएगा, तो आपको जो है ऊपर वाले पर नहीं क्लिक करना है, ना बीच वाले पर, आपको नीचे वाले पर जो नन का ऑप्शन है इसी पर आपको क्लिक कर देना है। तो जिसके फ़ोन का इंटरनेट लेना है बस इतना ही काम आपको करना है, उसके फ़ोन का डाटा इनेबल करना है, hotspot इनेबल करना है, उसके बाद सिक्योरिटी में जाना है, नन पर आपको सेलेक्ट कर देना है, उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो ये तो हो गई दोस्तों कि जिसके फ़ोन का इंटरनेट आप मतलब ये लेना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं, उसके फ़ोन में ये तीन सेटिंग करना है। अब बारी आती है कि आपको अपने फ़ोन में कौन-कौन सी सेटिंग करना है, ठीक है। अब दोस्तों आपको जाना है अपने फ़ोन में, ध्यान देना कि आपको अपने फ़ोन में क्या करना है। तो अपने फ़ोन में जाने के बाद आपको अपने फ़ोन का भी नोटिफिकेशन बार इस तरह से ओपन करना है। नोटिफिकेशन बार ओपन करने के बाद आपको अपने फ़ोन में ना तो डाटा इनेबल करना है, क्योंकि आपके फ़ोन में इंटरनेट है नहीं, और ना ही hotspot इनेबल करना है। आपको अपने फ़ोन में वाईफाई जो है इनेबल करना है। तो इसके लिए आपको वाईफाई का ऑप्शन जो इस तरह से मिलेगा, इस पर आपको थोड़ी देर दबाए रखना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुल के आएगा। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का वाईफाई इनेबल कर देना है। तो मैं यहाँ से इनेबल कर देता हूँ, मतलब कि ऑन कर देता हूँ। उसके बाद इस तरह से यहाँ से जो है सर्च करेगा आप, जो है कोई भी hotspot नेटवर्क अगर आपके आसपास होगा तो यहाँ पे सर्च करके आ जाएगा। अगर नहीं सर्च करता है तो इस तरह से आपको उंगली से सरका देना है। उसके बाद जो भी hotspot आपके आसपास ऑन होगा वो नेटवर्क फाइंड करके यहाँ पे जो है ये आपका मोबाइल फ़ोन में स्क्रीन पर आ जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं एक नेटवर्क मेरे फ़ोन में आ चुका है। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने जो है अपने घर का दूसरा फ़ोन का मतलब कि मोबाइल का डाटा और hotspot इनेबल करके साइड में रखा है, तो उसी का hotspot कनेक्शन जो है मेरे फ़ोन में यहाँ पे आ गया है। तो इसी तरह से आप जिसका इंटरनेट यूज करना चाहेंगे, जब आप उसका डाटा hotspot जो मैंने बताया सारी चीज़ें किए रहेंगे, तो यहाँ पे जो है उसका नेटवर्क जो है hotspot वाला नेटवर्क यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। तो आप कनेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में ये नेटवर्क आने के बाद आपको इसी पर क्लिक कर देना है और ये ध्यान देख देना है जो है कि जो मैंने फ़ोन का मतलब जिसके फ़ोन का इंटरनेट ले रहा हूँ ये उस, इस, उसी के फ़ोन का नेम है या किसी और के। मान लीजिए किसी और का फ़ोन का अगर hotspot ऑन है तो उसका भी यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको ध्यान देना है कि मतलब मैंने किसके फ़ोन का hotspot इनेबल कर दिया किया है जो है उसका नाम यहाँ पे आएगा, तो उसी के नाम पर आपको क्लिक करना है। इस तरह से मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कनेक्टेड दिखाई देगा थोड़ी देर, उसके बाद ऑटोमेटिकली इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा।
जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुका है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ आप मेरे फ़ोन में ऊपर भी देख सकते हैं कि वाईफाई का जो है कनेक्शन चालू हो चुका है, मतलब कि मेरे फ़ोन का मतलब उसके फ़ोन का इंटरनेट मेरे फ़ोन में चालू हो चुका है। अब मैं आपको कुछ चला के भी दिखा देता हूँ। जैसे मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ यहाँ पे, तो यूट्यूब ओपन हो रहा है, अभी कुछ सेकंड लगेगा। आप देख सकते हैं कि जो है मेरे फ़ोन का यूट्यूब जो है खुल रहा है। तो मैं कोई एक वीडियो भी प्ले करके आपको दिखा देता हूँ कि वीडियो प्ले हो रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि वीडियो भी चल रहा है, प्ले हो रहा है किसी का वीडियो। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो है इंटरनेट यहाँ पे अभी स्लो है। आप देख सकते हैं कि वीडियो भी प्ले हो गया है, मतलब कि उसके फ़ोन का इंटरनेट आसानी से bina password डाले मैंने आपको तो कनेक्ट करके दिखा दिया है। मैं अब दिखा देता हूँ कि इस फ़ोन का क्या-क्या इनेबल है, नहीं तो आप सोचेंगे कि कहीं इसी फ़ोन का तो डाटा मैं नहीं यूज कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इस फ़ोन का केवल वाईफाई जो है इनेबल है, डाटा ऑफ है, मतलब कि ये जो डाटा चल रहा है ये किसी और फ़ोन का डाटा है। तो इस तरह से आप भी bina password डाले किसी भी फ़ोन का इंटरनेट यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि अब आसानी से आप ये चीज़ें कर पाएंगे और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करना।